आज हम बना रहे हैं Easy Summer Drinks जो गर्मियों के दिनों में शरीर को ठंडक देंगे, हमें एसिडिटी से दूर रखेंगे, पाचन को बढ़ाएँगे और हमें हेल्दी भी रखेंगे, तरोताज़ा भी रखेंगे दिन भर। ये है Pink Lemonade और दूसरा वाला शरबत है नींबू की शिकंजी। और इसके लिए कैसे हमने इजी और इंस्टेंट शरबत तैयार करने हैं, ये सभी टिप्स और ट्रिक्स मैंने वीडियो में आपको बताई है। तो चलिए शुरुआत करते हैं रेसिपी के लिए। Pink Lemonade लाल तरबूज का जूस बनाएँगे। इसके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट टिप है, सभी जूस बनाते वक्त अगर आपको इंस्टेंट बनाने हैं तो चीनी लेनी है। चीनी को हमने मिक्सी पर ग्राइंड करके रखना है ताकि हमें आसानी हो। अभी हमने ग्लास में डाल दी 2 टीस्पून Icing Sugar, फिर डाल दिया है ठंडा पानी और फिर डाल देंगे नींबू का जूस 2 टीस्पून। इसे अच्छी तरह हम मिला लेंगे। नींबू तो आप जानते हैं हमें शरीर में ठंडक देता है। अगर लंच के बाद ये दोपहर के खाने के बाद ये जूस पिया जाए तो हमारे पाचन शक्ति को बढ़ाता है। Kala Namak भी एसिडिटी से दूर रखता है। Kala Namak भी हमने इसमें मिलाया है और फिर इसमें डाल देंगे ये लाल तरबूज को मैंने मिक्सी पर ग्राइंड करके इसका जूस निकाल छाना है इसे मैंने। और फिर ये तरबूज का जूस भी हम इसमें मिला देंगे। लाल तरबूज शरीर को ठंडक देता है, हमें हेल्दी रखता है, दिन भर फ्रेश रखता है। ऐसा ये जूस हमारा तैयार हुआ समर स्पेशल ड्रिंक घर पे ही आसानी से मार्केट जैसा बिल्कुल। और इसमें मिला देंगे हम तरबूज के ये टुकड़े महीने से कटे हुए और अट्रैक्टिव हमारे इस शरबत को बना देते हैं। बच्चे बोलेंगे मार्केट जैसा ही ये बिल्कुल शरबत बना है, बिल्कुल आसानी से तैयार हो जाता है। और फिर इसमें डाल देंगे हम Ice - Cube. तैयार है हमारा लाल तरबूज का जूस, Pink Lemonade मोहितो तैयार है घर में ही आसानी से इंस्टेंट ऐसा। आप जरूर जरूर ये रेसिपी ट्राई कीजिए। और, और एक हम शरबत की रेसिपी देखते हैं जो हमें गर्मियों में राहत दिलाएगी, फ्रेश रखेगी, पाचन को बढ़ाएगी, एसिडिटी को दूर रखेगी। हमने ग्लास में डाल दिया है 2 टीस्पून Icing Sugar, फिर डाल देंगे पानी और पानी मिलाने के बाद हम इसमें तुरंत ही डाल देंगे नींबू का जूस। मैंने एक साथ 2 से 3 नींबू निचोड़ के रखे थे। ये नींबू के जूस डालने के बाद इसे अच्छी तरह हम मिला लेंगे।
अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि चीनी जल्दी से मेल्ट हो। Icing Sugar की वजह से इसे ज़्यादा मिक्स करना नहीं पड़ता है। और फिर डाल देंगे स्वाद के लिए काला नमक। का नमक एसिडिटी से दूर रखता है और काला नमक डालने के बाद इसे अच्छी तरह फिर एक बार हम मिला लेंगे। और फिर ये नींबू की शिकंजी बन रही है तो इसमें चाहिए जीरा पाउडर। जीरा को मैंने बून की इसकी पाउडर बनाई है। जीरा पाउडर आधा टीस्पून और जीरा पाउडर डालने के बाद शरीर को और हमारे राहत मिले, ठंडक मिले, शरीर की गर्मी दूर हो, ऐसा ये पुदीना पुदीना हम क्रश करके इसमें डाल देंगे और फिर इसे अच्छी तरह मिलाकर ये तैयार हुई हमारी नींबू की शिकंजी। ये बहुत ही शरीर को हेल्दी रखती है, पाचन को मजबूत करती है, एसिडिटी से दूर रखती है, ऐसा ये नींबू की शिकंजी। फिर इसमें डाल देंगे हम आइस क्यूब्स। तैयार है हमारा नींबू का शिकंजी शरबत। और फिर लगा देंगे हम गार्निशिंग के लिए नींबू की स्लाइस। तैयार है नींबू की शिकंजी जो हेल्दी है, इंस्टेंट बन जाती है और हम दोपहर के खाने के बाद इसे पी सकते हैं, हेल्दी रह सकते हैं। गर्मियों के दिनों में गर्मी से राहत देता है ये। तो तैयार है हमारा Pink Lemonade और नींबू की शिकंजी जो गर्मियों के दिनों में हमें गर्मी से राहत देगा, एसिडिटी से दूर रखेगा, पाचन को बढ़ाएगा और हमें रिफ्रेश रखेगा दिन भर और हेल्दी भी रखेगा। पेट की सारी तकलीफें इन जूस से दूर होती है, इतना ये हेल्दी है दोनों भी। अगर ये शरबत पसंद आए तो MultiKitchen Pune Channel ko Subscribe कीजिए। खाते रहिए, खुश रहिए।